देश भर में कोविड मरिजों के लिए ऑक्सिजन की किलत, दवाओं की किलत, बिस्तरों की किलत, अस्पतालों में सुविधाओं की किलत, इन सारी चीजों पर सुप्रीम कोट ने आज सुनवाई की, जस्टिस चंदर चूड़ और जस्टिस आश्रविंदर भट की पीठ ने केंदर सरकार से गुरुवार तक एक विस्तरित हलफ नामा देने को कहा है। केंदर से ये पूछा गया है कि उनके पास अगर पांच बिंदू में अगर हम इस आदेश को सौंपें तो पहला ये कि ऑक्सिजन की अभी की सप्लाई और अभी जरूरत की स्थिति क्या है। की जीवन रक्षक दवाओं की आपूरती की जा सकती है। तीसरा ये कि हर एक जिले के जिला धिकारी से वहां की हर एक जिले की स्थिति पर निगाह रखने के लिए सुप्रीम कोट ने ये कहा है कि केंदर सरकार के पास क्या योजना है जिससे कि हर एक जिले के साथ जुड़ के लिए क्या इंतिजाम है? साथ ही कोट ने अपने आदेश में ये भी कहा है औक्सीजन के टेंकर, औक्सीजन की सप्लाई हर एक मरीज तक सुनिशिक्त करने के लिए सरकार की योजना क्या है? कोट ने सुनवाई के दौरान देश में बहुत बुरे हालात है नेशनल इमर्जेंसी जैसी सिच्वेशन है लहाजा हर एक आदमी को हर एक सरकार को और देश के हर एक नागरिक को अपने अपने करतवे सुनिश्चित करने चाहिए ये भी कहा है कि आक्सीजन के टैंकर उनकी स्थिति एम्बुलेंस की तरह हो कि ये क्या-क्या इंतजाम कर रहे हैं उनके इंतजाम क्या है कोट चाहता है कि समग्र सभी राज्य सरकार केंदर सरकार सभी विशेशक्यों की तरफ से ये सुझाव आएं योजनाय आएं ताकि उस पर जल्दी से जल्दी अमल किया जा सके क्योंकि अब समय नहीं है इन पर ज्यादा चर्चा करने का समय है चर्चाओं पर जल्दी से जल्दी अमल करने का यानि समय अगर निकल गया उसके बड़ी से बड़ी योजनाय कर दें उससे कुछ नहीं होता कोट का अभी भी मानना है कि बहुत सारा समय निकल चुका है लेकिन अभी भी समय है कि हम पहुंचाई जा सकें फिल्हाल कोट ने कहा कि ब्रहस्पतिवार शाम तक सभी को अपने अपने हलफ नामे और जवाब दाखिल करने हैं कोट शुक्रवार 30 अपरेल को दिन में 12 बजे इस मामले के फिर से सुनवाई करेगा यानि केंदर सरकार के जवाब पर पूरी चर्चा हो होगा कि जल्दी से जल्दी इन्हें कैसे जनता तक पीडित जनता तक देशवासियों तक पहुंचाया जाए